ये है Anji Bridge. USBRL का काफी महत्वपूर्ण पुल माना जाता है और यह पुल अब अपने अंतिम चरण में है। यहाँ पर एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि देश का एकमात्र Cable-stayed Railway Bridge है। हिमालय में अगर कहा जाए तो इकलौता ऐसा रेलवे पुल है जो हिमालय क्षेत्र में पड़ता है। यहाँ एक और चीज बड़ी है, बड़ी चीज ये है कि यह इलाका भूकंप के लिहाज से काफी संवेदनशील माना जाता है। लिहाजा यहाँ भूकंप का भी ख्याल रखा गया है, ध्यान दिया गया है कि यह पुल किसी बड़े भूकंप में भी सुरक्षित रहे। इस घाटी के अंदर जहाँ पर अंजी नदी है, इस जगह पर तेज हवाएं चलती हैं। अगर तेज हवाओं की बात करें तो इस पुल को 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भी ज़्यादा तेज हवाओं के लिए मुफीद बनाया गया है। तो काफ़ी बेहतरीन पुल है। दूसरी सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो टनल टू है वो सामने दिख रही है। टनल टू से जब ट्रेन कटरा से होते हुए बाहर निकलेगी तो सीधा Anji Bridge पर पहुंचेगी। और Anji Bridge की लागत की अगर हम बात करें तो तकरीबन पौने चार सौ करोड़ रुपए की लागत आई है। यहाँ पर अब आपसे ये सोच रहे होंगे कि यह पुल इस तरह का क्यों बनाया गया है। इस तरह का इसलिए बनाया गया है क्योंकि यह घाटी का क्षेत्र दुर्गम है। दूसरी चीज है कि यहाँ पर जो गहराई है घाटी की वो ज़्यादा है। लिहाजा यहाँ पर दो ही ऑप्शन थे, या तो मेहराबदार पुल बनाया जाए या Cable-stayed पुल बनाया जाए। रेलवे ने डिसाइड किया कि Cable-stayed पुल बनना है और उसके बाद इसमें काम शुरू किया गया। यहाँ पर एक और चीज़ महत्वपूर्ण हो जाती है, अगर हम इस पुल की बात करें जो बीच में वाई शेप का हिस्सा दिख रहा है, उल्टा वाई शेप दिख रहा है, अगर उसकी बात करते हैं तो यहाँ पर फाउंडेशन से लेकर टॉप तक की जो ऊंचाई है वो एक सौ तिरानबे मीटर की है। यानी यह पुल कई तरीके से दिलचस्प है। और जब इस पर तेज रफ्तार ट्रेन चलेगी तो आप सोच रहे होंगे कि कितनी रफ्तार होगी। 100 के एम पी एच की रफ्तार के लिए इसको फिट किया गया है। यानी जम्मू से जब सीधा ट्रेनें चलेंगी श्रीनगर के लिए तो वो इस पुल से गुजरेंगी। यह पूरा का पूरा प्रोजेक्ट कटरा से बनिहाल के बीच में अगर हम देखें तो 111 किलोमीटर लंबा है। 111 किलोमीटर लंबे इस रेलवे प्रोजेक्ट की अगर हम बात करते हैं तो उसमें Anji Bridge अपने आप में नगीना है, एकदम डिफरेंट है और इसको भी देखने के लिए लोग यहाँ पर पहुंचेंगे, निश्चित तौर पर कहा जा सकता है। और जब यहाँ से ट्रेन गुजरेगी, वंदे भारत जब यहाँ से निकलेगी तो निश्चित तौर पर एक अलग तरह का दृश्य होगा। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ Siddharth, news station, Anji bridge, USBRL.